तो हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी पाँच हज़ार रुपये तक लोन लेना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से अप्लाई कर सकते हो कम इंटरेस्ट रेट पर और 100 परसेंट अप्रूवल रेट कैसे आपको मिलने वाला है। आज की इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे सारा कुछ लाइव बताने वाला हूँ। तो बस आपको इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहना है और जो जो स्टेप मैं आपको बताता हूँ सारा स्टेप आपको फॉलो करते जाना है। आप लोग आसानी से यहाँ लोन ले पाओगे। अभी यहाँ पे देखोगे, अगर मैं यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये तक लोन लेता हूँ, यहाँ पे कार लोन आ रहा है, इसको हम लोग पर्सनल लोन कर ले रहे हैं। और यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ जो भी आपका इंटरेस्ट रेट लगेगा और जो भी आपका यहाँ पे लगने वाला है सारा कुछ आप लोग देख पाओगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये सब कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। और यहाँ पे देखो, अगर पाँच हज़ार रुपये लोन लोगे आपको इंटरेस्ट रेट सिर्फ ग्यारह परसेंट का लगने वाला है और टेन्योर आपको जो मिल जाएगा तीन महीने के लिए मिल जाएगा। मतलब तीन महीने तक आप लोग इस लोन को चला सकते हो। आपको जो एक्स्ट्रा यहाँ देना पड़ेगा सिर्फ नाइन्टी टू रुपीज़ आपको, यानी बानवे रुपया देना होगा। हाँ, यहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रोसेसिंग फ़ी भी देना होगा, वो हंड्रेड के आसपास होने वाला है, मतलब दो सौ रुपये के आसपास में आपको ये लोन मिलने वाला है। अब यहाँ पे देखोगे तो इंटरेस्ट आपका जो भी बनेगा वो देख सकते हो, टोटल आप लोग पेमेंट कितना करोगे वो यहाँ पे देख पाओगे और यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट पेबल जो है वो देख सकते हो और लोन ईएमआई भी आप लोग देख पाओगे। तो कैसे अप्लाई करना है, क्या प्रोसेस होने वाला है, सारा कुछ आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आपको इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहना है और जो जो स्टेप मैं बताता हूँ सारा आपको फॉलो करते जाना है, आसानी से आप लोग लोन यहाँ अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को जल्दी से कर लेते हैं स्टार्ट और जानते हैं आगे का प्रोसेस। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ये चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, बगल में बेल आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पे आपको टैप कर देना है और इसको ऑल पे कर लेना है सेट। इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आता है, कोई भी अपडेट आता है, उसका नोटिफिकेशन आपको फर्स्ट टाइम यानी सबसे पहले मिल जाएगा और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। अभी मैं यहाँ से कर लेता हूँ ऐप को सबसे पहले ओपन और आपको आगे का प्रोसेस यहाँ लाइव करके दिखाता हूँ। तो जैसे ही हम लोग ऐप को ओपन करेंगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, wide range of loan product, यहाँ थर्टी थाउजेंड तक आपको आ जाता है और यहाँ फास्ट, रिलायबल, पेपरलेस और सिक्योर का ऑप्शन आ जाएगा। नीचे आप लोग देखोगे गेट स्टार्ट का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ से आपको इंटर मोबाइल नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। 300 मिलियन प्लस यहाँ डाउनलोड आ रहा है, तो आपको वो सब नहीं करते हुए यहाँ पे आ जाना और इस पर करना है टैप और यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है, इंग्लिश हिंदी जो भी आपका लैंग्वेज है उसको सिलेक्ट करोगे। इंग्लिश के साथ मैं जा रहा हूँ। अब यहाँ पे देखोगे वेलकम टू पे रुपी का आ जाएगा और यहाँ पे देखोगे S M S, user personal information हो गया, device information, calendar, battery level, app data, network data, use data और यहाँ पे देखोगे आपका जो लोकेशन है वो लिया जाएगा, कैमरा का परमिशन हो गया, फोटो, लाइब्रेरी, और यहाँ पे देखोगे फाइल का ऑप्शन, डिनाई अवोक, रिस्ट्रिक्ट, सारा ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। मतलब सारा आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करना होगा अगर इस एप्लीकेशन से आपको पाँच हज़ार रुपया लोन चाहिए। अब करना क्या है, यहाँ पे देखोगे एग्री का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको टैप कर देना है। डिसएग्री करोगे तो आपको यहाँ नेक्स्ट आएगा ही नहीं, तो आपको एग्री कर लेना है। अब जैसे ही एग्री करेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पे लोकेशन अलाउ कर देना है, फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको एक्सेस कैलेंडर का ऑप्शन आएगा, इसको भी अलाउ कर देना और यहाँ से नोटिफिकेशन या नोटिफिकेशन भेजेगा तो इसको भी आपको अलाउ कर देना और यहाँ कॉल वाला भी ऑप्शन अलाउ कर देना है, एसएमएस वाला ऑप्शन अलाउ करोगे। अब जैसे ही मैं यहाँ से इसको ओपन करता हूँ, यहाँ पे देख रहे हो बीस हज़ार का मुझे यहाँ पे ऑफर मिल चुका है, लेकिन आपको कैसे मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखो मिनिमम पाँच हज़ार आप लोग अप्लाई करना, अगर ज़्यादा कम का ज़रूरत है तो आसानी से लोन मिल जाएगा। अगर आपका रिक्वायरमेंट ज़्यादा है तो हो सकता है आपका लोन रिजेक्ट होने का चांस हो, लेकिन उसको भी आप लोग कैसे कर सकते हो, मतलब किस तरीके से अप्लाई करोगे कि आप लोग बड़ा अमाउंट भी लो तब भी आपका रिजेक्ट ना हो, वो भी मैं बताऊंगा। और कैसे आप लोग यहाँ इंस्टेंट डिसबर्सल ले सकते हो। काफ़ी सारे फ्रेंड्स आपको पता होगा कि काफ़ी सारे लोग आपको यहाँ पे यूट्यूब पे बता रहे हैं चौबीस घंटा लेगा, अड़तालीस घंटा लेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपको ट्रिक यूज करना होगा, आपका इंस्टेंट डिसबर्सल होने वाला है। अब क्या करेंगे, गेट माई लोन वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। अब जैसे ही टैप करेंगे यहाँ से फ़ोन नंबर आपको डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से फ़ोन नंबर डाल दिया, अप्लाई मोर वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। अब यहाँ पे देखोगे the phone number has already registered, login का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ से लॉगिन वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब यहाँ से ओटीपी सबसे पहले आपको मंगवा लेना है, थोड़ा सा वेट करेंगे। ओटीपी जैसे ही आता है यहाँ से ओटीपी फिल करेंगे और यहाँ पे हमारा लॉगिन हो चुका है। अब जैसे ही लॉगिन होगा गेट माई लोन का ऑप्शन आएगा। उससे पहले आप लोग देखोगे आपको तीन स्टेप यहाँ देखने को मिल जाएगा। लोन के लिए यहाँ तीन स्टेप देखने को मिलता है। अब यहाँ पे फर्स्ट स्टेप फिल इन हो जाएगा, जिसमें आपको फिल करना होगा सारा डिटेल, जिसमें आपका पर्सनल डिटेल हो जाएगा, घर, एड्रेस, इनकम, ये सब आपसे पूछा जाएगा। सेकेंड में आपका रिव्यू किया जाएगा। उसके बाद डिसबर्सल, यहाँ देख रहे हो डिसबर्समेंट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अब गेट माई लोन वाले ऑप्शन पे मैं करता हूँ टैप, यहाँ लिया जाएगा बैक और फ्रंट दोनों। उसके बाद पैन हो गया, बैंक अकाउंट। अब यहाँ नीचे देखोगे स्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है, पे स्टार्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे यहाँ पे देख रहे हो please upload PAN card picture, तो यहाँ से पैन कार्ड आपको यहाँ पे फिल करना होगा। जैसे ही आप लोग यहाँ पे पैन कार्ड डालते हो सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे पैन नंबर हो गया और यहाँ पे देखोगे फादर्स नेम हो गया, डीओबी हो गया, मेल फीमेल आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर लोगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे जॉब टाइप आ जाएगा, तो इसमें जो भी आपका जॉब टाइप है वो यहाँ पे डाल सकते हो। जैसे नहीं करना है आप लोग यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट कर लेना। सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट करोगे, अब यहाँ पे देखोगे वर्क इंडस्ट्री आ जाएगा। इस पर टैप करोगे आप, यानी शॉप और किराना वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लोगे। अब जैसे ही सिलेक्ट करोगे, क्या पोजीशन है जो भी आप लोग डाल रहे हो उसमें आपका क्या पोजीशन है, तो आपको यहाँ पे जो भी ऑप्शन मिलता है, जैसे अदर हो गया, ये सब ऑप्शन आप लोग सिलेक्ट कर लोगे। तो यहाँ पे मैनेजर वाला ऑप्शन हम लोग सिलेक्ट करते हैं। अब मंथली इनकम आता है तो इस पे आके, आके सिलेक्ट करना है। यहाँ 20 से 40 वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। अब जैसे ही सिलेक्ट करोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे, सॉरी, यहाँ पे नेक्स्ट वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब जैसे ही नेक्स्ट करोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब एडुकेशन आपसे पूछा जाएगा, तो यहाँ पे जो भी आपका एडुकेशन लेवल है वो आप लोग सिलेक्ट कर लोगे। और उसके बाद आपको यहाँ पे रिलीजन सिलेक्ट कर लेना है, वो सिलेक्ट करोगे। अब यहाँ पे आपको एक जीमेल डाल देना है, जो भी आपका जीमेल है वो यहाँ से फिल कर दोगे। अब यहाँ से मैंने जीमेल डाला, सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे स्पोकन का ऑप्शन आ रहा है, कौन सा लैंग्वेज आपको आता है वो यहाँ पे डालोगे। मैं यहाँ से हिंदी कर ले रहा हूँ, सबमिट किया। अब यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। अब जैसे ही टैप करेंगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। मटेरियल स्टेटस आ गया, जिसमें सिंगल, मैरिड, डिवोर्स जो भी आप लोग हो वो डाल देना। तो मैं यहाँ पे सिंगल डालता हूँ। अब यहाँ पे जीरो डाल देंगे। चिल्ड्रन पूछा जा रहा है, नेक्स्ट करेंगे। अब नेक्स्ट जैसे ही करोगे यहाँ से आपको फिर से मांगा जाएगा पैन। पैन तो हमने ऑलरेडी डाल दिया था। अब आपका यहाँ पे फ्रंट मांगा जाएगा आधार और बैक आधार, ये दोनों आप लोग डालने के बाद नेक्स्ट करोगे। यहाँ पे देख रहे हो स्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है। इसके बाद आपका होगा वीडियो केवाईसी। वीडियो केवाईसी होने के बाद अब आपको यहाँ से आपका बैंक अकाउंट डिटेल मांगा जाएगा और कुछ नहीं होगा। इतना करने के बाद आप लोगों का आसानी से यहाँ लोन प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अब यहाँ पे आगे का डिटेल मैं आपको यहाँ लाइव नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको 100% श्योरिटी के साथ बोल रहा हूँ। आप लोग यहाँ से जैसे ही स्टार्ट करेंगे और आपको यहाँ पे पेपरलेस केवाईसी का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे टैप कर दोगे। अब टैप करने के बाद आधार कार्ड का यहाँ पे पिक्चर्स अपलोड कर देना है, फ्रंट और बैक दोनों डालोगे। उसके पास उसके बाद आपसे एक सेल्फी मांगा जाएगा, खुद का सेल्फी आप लोग दे दोगे। उसके बाद आपका यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैक्सिमम पाँच मिनट का टाइम आपको लगने वाला है। और आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा आपका कितना लोन अप्रूव हुआ है, उसको फिर अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाओगे। और जैसे ही ट्रांसफर करोगे आपका यहाँ मैक्सिमम 24 घंटे लग सकता है। 24 घंटे के अंदर आपका जो भी यहाँ पे लोन पास होता है वो अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा।